मिनाक्षी जी और हमाई साथ खुराना साथ दिल्ली प्रदेश के हमारे स्पूक्स वसन हैं और मैं मिनाक्षी जी से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो अपनी बात प्रेस के माध्नम से सब के साथ करें नमस्कार मित्रों आज की जो विशे है वो यह है कि पिछले पांच दिन से बार्तिय जनता पाटी धरने पर बैठी है और धरने पर बैठी है क्योंकि शीश महल का हिसाब किताब हमको चाहिए और आपको दो बाते मैं मुख्य तोर पर आपके माध्यम से सब को बताना चाहती हूँ वो यह है कि एक है नेतिक दोगलापन और दूसरा है कानूनी तोर पर कानून का उलंगन तो नेतिक दोगलापन केजरिवाल जी के व्यवार में साबित होता है कि एक तरफ उन्होंने कहा था कि मैं बहुत औस्तियर साधारन जिंदगी जीऊंगा घोड़ा गाड़ाई बंगला नहीं लूँगा और उन्होंने वो सब केवल लिया नहीं बलकि अपने लिए सेबिन स्टार फिसिलिटी बनाने का काम किया दूसरा ऐसे समय पर ये सब हुआ जब दिल्ली की जनता ऑक्सिजन और आपको याद होगा कि इन्होंने ऑक्सिजन के उपर कुछ इंवेस्ट नहीं किया केंद्र सरकार के उपर लगाता प्रेशर बनाते रहे कि 972 मेट्रिक टन हमको ऑक्सिजन चाहिए जो पूरे देश की जरूरत थी कोरोना से पहले पूरा देश 972 मेट्रिक टन ऑक्सिजन इस्तिमाल करता था मेडिकल ऑक्सिजन केवल दिल्ली के लिए इनको इतनी ऑक्सिजन चाहिए थी और उसको कहां-कहां व्यवस्तित ढंक से बाटना है करना है उसकी कोई काम नहीं किया बलकि प्राइवेट अस्पतालों की जहां उनकी अपनी सप्लाइचेन बनी हुई थी उसको तोड़कर इन्होंने बाकी जगा बेजने का प्राबदान किया जिसमें कई लोग गंगराम अस्पताल बाकी जगाव पर उनकी मौत भी हुई तो ऐसे समय पर जब दिल्ली की जनता त्राही मानती कोरूना से बोज़न की विवस्था मास की विवस्था निटाइजर्स की विवस्था सफाई की विवस्था ये सब चीजे चहिए थी और साथी construction के उपर, निर्माण के उपर रोक थी, ऐसे समय पर ये कारे किया गया, और 45 करोर रुपे उस पर खर्चे गए जब एक एक रुपे की ज़रुरत व्यक्तियों के जीवन बचाने की थी और उन्ही मजदिरों को जबरण दिल्ली से निकाल कर अन्य जगाओं पर उनके स्थानों पर बिहार, उत्तर प्रदेश सब जगा धकेला गया, वो दिन मेरी आखों के सामने है और मैं चाहूंगे कि सब लोग उस दिन को याद करें कि एक तरफ व्यक्ति को नहीं पता कि अगला दिन अगला मिनिट नसीब होगा या नहीं करोना की मार कैसी पड़ेगी और वहाँ पर ये व्यक्ति अपना शीश महल बना रहा था ये हुई नैतिक मुल्यों का हनन और moral wrong सेकिंड आस्पेक्ट, जो दूसरा आस्पेक्ट है, वो है कानूनी उलंगन देश के प्रदान मंत्री या मुखे मंत्री या इन पदों पर रहने वाले लोग अगर लोग तंत्र की दुहाई देते हैं, संविधान की दुहाई देते हैं, तो उसी संविधान के तहत बने हुए कानूनों का क्या उलंगन कर सकते हैं, और फिर दोहाई भी दे सकते हैं। ये दोगला पन भी आप सब के सामने आना चाहिए। जब ये अपना मुकाबला कि प्रदान मंतरी के निवास पर इतना खर्चुआ, फलामुक के मंतरी के निवास पर इतना खर्चुआ, तो भाई मुझे ये बता दो उन्होंने नियम कानून को ताक पे रख के पैसा खर्च किया था या नियम कानून के अनुसार खर्च किया था आप 100 करोड खर्च थे लेकिन आप हिसाब तो बताओ आप जगा तो बताओ Master Plan दिल्ली 21 के मताबिक जो ये क्षेतर है जहां पे इनका निवास है उसमें इट भी नहीं लगा सकते तोड़ फोड तो बहुत दूर की बात है क्योंकि वो लक्टियंज डेली की तरीके की जगा है जो नियम कानून के अनुसार हेरिटेज एरिया है वहाँ पर आप construction नहीं कर सकते इन्होंने वो construction किया नंबर दो अगर कुछ construction होता है इनिट लगती है कुछ भी काम होता है उसके लिए आपको DUAC डेली अर्बन आर्ट कमिशन की permission चाहिए होती है आपने वो permission ली जवाब है नहीं क्योंकि वो permission कुछ conditions पे मिलती है कि construction ऐसा होगा वैसा होगा इस चीज का ध्यान रखा जाएगा उस चीज का ध्यान रखा जाएगा तो उसकी भी कोई permission इन्होंने नहीं ली तीसरा 45 करोड रुपे आपको खर्चना था तो क्या आपने 45 करोड रुपे का कोई tender float किया जवाब है नहीं स्कैम यहां पर है क्योंकि 45 करोड रुपे का कोई tender नहीं खर्चा बलकि इन्होंने नियम कानून का उलंगन करते वे क्योंकि 10 करोड और 10 करोड से उपर कोई tender amount होता है तो वो सेक्टरी PWD के हस्ताक्षर के बिना अपरूफ नहीं हो सकता इन्होंने उसको नीचे नीचे 9 करोड और 9 करोड से नीचे की कई सारी किष्टों में उस पैसे को निकाला 45 करोड का tender नहीं किया टेंडरिंग प्रॉसेस के मुताबिक ये टेंडर ये ओपन टेंडर आपको करना होता है और उसका भी नियम है मैं आप कहेंगे तो मैं उसको कोड कर सकती हूं कि वो 2019 का 2674 जो है वो प्रेस्क्राइब है नियम उसका उलंगन करते वे इन्होंने पूरे अमाउंट को स्प्लिट किया बाटा छोटे हिस्सों में ताकि वो उस नियम से बहार हो सके साथ में नियम है कानून है कि 20 लाग से उपर फरनिचर, फरनिशिंग कुछ भी है तो उसमें आपको कंकरेंस चाहिए होती है फाइनाज डिपार्टमेंट की तो उस फाइनाज डिपार्टमेंट की कंकरेंस ना लेनी पड़े ग्यारा करोल रुपे आपने खर्च दिया फर्निशिंग के उपर और साथ ही जो इटेंडर है उसमें भी आपने डिवेशन किया जो एक्जिस्टिंग टेंडर से 5.6 क्रॉर्स के या कितने के उसके साथ पूरा 50 परसंट उसको फाइदा पहुचाने के लिए कॉंट्राक्टर को ठेकेदार को फाइदा पहुचाने के लिए आपने उस काम में आप उलजे और आपने वो भी गैर मियमित डंग से कारे किया जब भी कोई कंस्ट्रक्शन होगा तो सोचिए 314 स्क्वेर मीटर की जगा को आपने एक हजार से उपड़ा लिया कैसे बढ़ाया यानि आसपास की जो बाकी प्रोपर्टीस थी उनको आपने अपनी इस प्रोपर्टी में मिलाया अरे दो भाईयों का भी अगर मकान बढ़ता है या पांचसो गज का प्लॉट डाइट सो डाइसो में बढ़ता है या 1500-500 में बचते हैं, उसकी भी permission होती है, यहां तो आपने बढ़ा लिया बिना किसी permission के, बिना किसी बातचीत के, वो भी गयर कानूनी काम किया, और ये सब करने के दोरान, आपको याद है, odd-even, दिल्ली का pollution, लोगों में पैसा बटना, environment concerns, वातावरण को, दिल्ली के concern है, तो पेड़ गिराने की permission होती है, जो काम इन्होंने टेंडर को बाठ कर, छोटे-छोटे हिस्तों में, वही काम इन्होंने पेड़ गिराने की permission पे भी किया, पेड़ गराने की permission अगर दस पेड़ से अधिक होते हैं, तो वो भी superior officer के पास जाती है, और उसमें forest department के उपर इस तरीके से इन्होंने उसकी permission नीचे नीचे ली, ताकि वो उपर के अधिकारियों के पास ही ना जाए, क्योंकि उपर के अधिकारियों के पास जाएगी, तो investigation होगी, लोगों को पता चल जाएगा कि आप को रोना की समय पर क्या हरकते कर रहें, तो नीचे ही नीचे, पहल को उपर के अधिकारी से permission लेनी है, उपर के अधिकारी के पास permission जाती, तो बात फैल जाती, तो इन्होंने नीचे ही नीचे अपने level पे ये काम कराया, और ये पेड गिराने के एवज में, आप जानते हैं दिल्ली का नियम, कि आपको उससे अधिक जो है पेड लगाने पड हैं, बाकी का कुछ हिसाब किताब नहीं है, जो ट्रांसलोकेट करने थे, जो बड़े 200, 300, 400 साल पराने पेड हैं, उनकी ट्रांसलोकेशन होनी थे, उनको आप खाट नहीं सकते, तो ट्रांसलोकेशन में एक बरगत का पेड जीवित है, ग्यारा पेड मर चुके हैं, और साथ कहां हैं, उसका कोई हिसाब किताब नहीं है, तो ये है दिल्ली के मुक्खे मंतरी आपके लिए, और साथ में, ये भी जानकारी आपको पता होनी चाहिए, कि जिस कॉन्ट्राक्टर को सजावट का का म दिया गया, इंटीरे डेकॉरेशन का काम दिया, वो कॉंट्राक्टर है सीता नंदा और सीता नंदा के खिलाफ 2022 में इंकम टाक्स डिपार्टमेंट की रेड हुई है, तो अब इंकम टाक्स का कनेक्शन है, उसके करते वो कॉंट्राक्टर बनी है, या एक ब्रश्टाचार, दूसरा इन सब के बीच में, जो बाकी चीज में आपको एक चीज और बताना चाहते हूं, वो यह है कि संजे सिंग कल से वापस true to its own colors, पार्टी का जो रंग है न, उसी रंग के मताबिक संजे सिंग ने एक और कारे किया है, और वो है, इतना जूट बोलो, इतना बड़ा जूट बोलो, और इतनी बार बोलो, कि जूट सच लगने लगे, और उसी जूट को सच लगाने के लिए, वो एक कावत और है, थोथा चना बाजे घना, तो वो थोथा चना बाजे घना इस तरीके से चल रहा है कि ED की जो चार्च शीट दाखिल हुई, second चार्च शीट, उसके अंदर चार जगा पर संजे सिंग का नाम आया, चार में से तीन जगा संजे सिंग का नाम ठीक है, एक ज जगा पर टाइपिंग करते वे गलती से संजे सिंग लिखा गया, और ये लिखते ही, जैसे ही ED को एकदम से पता चला कि ये गलती हुई, बीस तारिक को, बीस अप्रेल को उन्होंने अप्लिकेशन कोट में लगाई, कि ये हम से गलती हुई है, एक जगा पर हमने गलत लिख यहां पर राहुल सिंग होना चीए, टाइप करते-करते क्योंकि संजे सिंग संजे सिंग तीन-चार जगे आ चुका था, इस वज़ा से एक जगा पर हमने राहुल सिंग की जगे संजे सिंग लिखा, कोठ हमको परमिशन दे, अधिकार दे कि हम इसको ठीक करके, को ठीक करके फरनिश कर सके और साथ ही बाइस तारीक को बीस तारीक की अप्लिकेशन है कोड की बाइस तारीक को संजे सिंग ने नोटिस जारी कर दिया कि ED ने defamation किया मेरा नाम गलत इस्तेमाल किया ये किया वो किया बिना बताए कि भाई तीन जगे सही नाम लिखा आपका और उन तीन जगे के मताबिक 82 लाक रुपिया आपने दिनेश अरोडा से लिया या नहीं आप ये बताइए आप इसका जवाब दीजे कि होटल एसोसियेशन के क्विट प्रो क्यों के अंदर तीन बज़े तक सारे होटल खुले रहेंगे इसकी एवज में आपको 82 लाक रुपिया मिला था या नहीं मिला था आप इसका जवाब दीजे और उसका जवाब कि तो बात नहीं कर रहें तीन जगे नाम आया इडी की चार्शिट में उसकी बात नहीं करें एक जगा जो टाइपोग्रेफिकल एरर है उसके लिए क्या चलाया इडी ने माफी मांगी इडी ने गल्ती की इडी ने नाम गल्ट किया तो आप अंदाजा लगाए कि कितना बड़ा बड़ा जूट कितनी बार और जूट को सच बनाने के लिए ये पूरी पार्टी इसी तरीके की है जहां पर इन सबने मिलकर जूट बार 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 संविधान की दुहाई बार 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 अपने मीडिया के सभी बंदों से ये दरख्वास करना चाहती हूँ कि देश के लोकतंत्र में आपका रोल भी बहुत बड़ा है और उस रोल के मताबिक जो प्रशन पूछे जाने चाहिए और जो सच आई है वो लोगों तक पहुँचनी चाहिए लोगों को इस बात की सूचना होनी चाहिए कि ED ने चार्चीट में इनका नाम चार जगा इस्तिमाल किया है जिसमें से तीन जगा ठीक है एक जगा राहूल सिंग की जगा संजे सिंग लिखा गया है उसके लिए ED ने 20 तारीक को ही दरखास लगा दी थी कि इसको ठीक करने का हमें मौका दिया जाए तो ये आज की स्तिती है और मैं दुबारा कहना चाहूंगी कि जो शीश महल है जिसके दरवाजे आपने दिल्ली की जनता के लिए बंद किये है आप 4-4 लाग का कंबोड लगा रहे है आप लाखों रुपे के परदे लगा रहे है करोडों रुपया आपकी किच्चन में खर्चो रहा है आप 8 करोड का मार्वल लगा रहे है मतलब आप अंदाजा लगा ये एक तरफ आप कहते है छट लीक कर रही थी अभी छट लीक कर रही है तो मैं छट रिपेर करूंगी कि फ्लोर के उपर मार्वल लगाऊंगी फ्लोर के मार्वल लगाने से छट लीक ठीक होती है क्या या वाटर ट्रीटमेंट करना होता है और कोई भी हिसाब लगा लो जी कोई हिसाब लगा लो पर स्क्वेर मीटर पर क्या प्रूफड रेट है कंस्ट्रक्शन का आपका हिसाब कैसे बनता है बताओ कमोड चार लाग का लगाने से मतलब बेतर इस्तिमाल होता है क्या वेर को समय च्छत लीग कर रही है पानी कराब है अलमारी ठीक नहीं है तो आप चार लाग का कमोड लगाएंगे मतले बताइए जरा यह जिस तरीके का जूट मैं वापस अपनी इनिशिल स्टेटमेंट पर आती हूँ कि जिन लोगों ने का कि गोडा गारी बंगला नहीं चेहिए वो अपने लिए सेविंस्टार फसिलिटी बना रहे हैं यह तो नेतिक मुल्यो का हनन है या नहीं तो आपने लिए सेविंस्टार फसिलिटी बना रहे हैं I will repeat all this in English because some may have that requirement so to begin with there are two aspects to the entire wrong one is that for five days BJP has been sitting on dharna seeking investigation into the details of the wrongs committed by Amadmi Party's supremo called Mr. Arvind Kejriwal there are two aspects to the wrong one aspect is the moral and ethical wrong moral and ethical wrong because at a time when Delhi was undergoing the stress of having corona all over when people, the migrant laborer who have been used to build this shishmail were getting thrown out of Delhi by this very government without making adequate arrangements for them at that point in time when Delhi needed oxygen and they were demanding 972 metric tons of oxygen for Delhi for which there was no installation of any facility where all this could be stored or stacked up or distributed so many people died in Gangaram hospital and several other places because they diverted the private supply chain which those hospitals had made for themselves and at that point in time when people did not know whether for the next moment they are going to be alive or dead at that point in time this construction activity was going on in Delhi which was illegal because at that point in time construction was banned in Delhi that's people needed masks people needed sanitizers people needed sanitation keeping all that aside this person was building a shishmail for himself number two in this very regard remember the day when he talked about Caesar's wife he said we are like Caesar's wife I would say the Caesar himself is committing the wrongs because on one side he said he will not accept anything which is ultra luxurious he will live an austere simple life now austere simple life a person wanted to live but built not a five star but a seven star facility for himself so these are the aspects of moral wrong the second aspect is the aspect of legal wrong when he compares himself with the prime minister of the country or the chief ministers of the country then they would have spent the money in terms of what the law permits not against the law now I will enumerate the legal wrongs which he has committed number one the master plan 21 according to which it's not permitted to engage in any construction in this area which is called civil lines because it's a heritage area like civil lines like Lutyens Delhi you cannot even put a brick in violation of laws and you need to seek permission so one in against the MPD 21 our master plan 21 you've constructed which is one wrong so you're violating the law the second wrong DUAC Delhi Urban Art Commission's permission was to be needed because that is given on certain conditions that whatever will be the construction will be in terms of this design that design this material will be used that material will be used heritage structure will be kept in mind without taking their permission DUAC permission this was acted upon the third point the contract for 45 crore should have been issued there should have been a tender for 45 crore because that's the entire amount you wanted to spend so without having to float a tender for 45 crore because anything which is 10 crore and above you need to take permission from the public works department secretary so they try to do they split the tender so instead of going in one go of 45 crore they split the tender into multiple forms keeping the amount less than 10 crore so that the superior agencies or authorities do not get a whiff of what is going on so 9 crore 8 crore 1 crore like that in several pieces the big tender was split into to evade the permission from a superior authority then in terms of the regulation because if you were to do it the right legal way you have to float e-tender there was no open e-tender in this entire process and that is where the scam is then to benefit the contractor the existing contracts were exercised for example 5.63 crore 5.6 crore is the amount and they had been given extension which means benefiting the contractor by over 50% that's the kind of work they have done in violation of the regulation then other than this for fixtures and furniture anything above 20 lakh rupees you need the finance department's permission and for that they have even violated that so under a sanction order without an e- without an open e-tender under the sanctions the existing contractors were given this work then the 10 crore and number 10 that's number e so this is this is very important number 10 is really important because on one side the table is of 10 crores on the other side whenever for construction etc you have to fall the trees and you have to undertake any such activity anything above 10 trees a superior authority needs to sign up for that procedure and to evade that the permission was sought for 9 trees 2 trees 6 trees 6 trees and 5 trees so that the superior authorities do not get a whiff of it and if they get a whiff of it then in that case the everything will be blown and everyone will get to know what all is going on so to evade that they kept the number 10 less than number 10 and everybody knows in Delhi people who talk about odd even pollution in Delhi etc etc this is the concern for pollution of Delhi because if you fall certain trees certain numbers have to be planted 10 times the numbers of if I fall one tree I have to plant 10 trees in this case 260 trees were to be planted next to DRDO in DRDO itself Metcalf House at that place only 83 trees have been planted 167 pits are empty and nobody knows what happened to the rest translocation of trees so 26 trees were to be translocated one tree one burga tree banyan tree is found to be transplanted 11 trees are found to be dead and nobody knows what happened to the 7 trees and those 7 trees whether they are dead alive translocated where nobody has any knowledge so this is the concern for the environment of Delhi this Delhi chief minister has interestingly Sita Nanda who is supposed to be the decorator and who got the contracts for decoration and interior decoration was given one crore as the consultancy fee has been found to be involved in some taxation wrong and there was an income tax raid at the premises of Sita Nanda now whether it's the income tax connection or it's the wrongdoers connection these people have been used for decorating the house of Mr the Shish Mahal of the Delhi chief minister instead of answering all this they are constantly obfuscating and creating confusion in the minds of people constantly telling lies that's what our Madhmi party has reduced itself to and which is a matter of shame because when you are dealing with subject matters which concern your integrity party's integrity and you are constantly talking about the constitutional morality you're talking about the legal morality of an authority at that point in time Sanjay Singh from our Madhmi party has been making false accusations and is trying to derail the public opinion by lying not just lying lying multiple times lying aloud so that people do not get to see the truth I request the friends from the media the members of the media to bring the truth to the notice of the people and the truth is that in ED chart sheet the second chart sheet filed by ED the name of Mr. Sanjay Singh has come at four places and when the name has come at four places three places the name has been correctly used as per the statement of the ED and only at one place there is a gentleman called Rahul Singh who happened to be the excise commissioner at that point in time and instead of using Rahul Singh's name the name of Sanjay Singh was wrongly typed when this came to the notice of the ED on 20th April on 20th ED moved an application before the court saying that this be corrected and we be allowed to correctly furnish the chart sheet it never said that three places Sanjay Singh's name has been wrongly used only at one place the name of Sanjay Singh has been wrongly typed so correct let allow us to correct that on 22nd of April Sanjay Singh sent a notice to the ED defamation my name has been wrongly used etc etc and tried to obfuscate the entire issue by saying it's a case of defamation I'm being blatantly the ED is being blatantly used against me the fact of the matter is that Mr. Sanjay Singh question still remains that whether Mr. Sanjay Singh received a sum of Rs. 82 lakhs from Dinesh Arula or not for increasing the timing of the Delhi hotels by 3 AM that is the question which Mr. Sanjay Singh should directly answer that's where I rest my case we are very sensitive to this cause and for that reason two committees established Supreme Court case in front of the Supreme Court and the investigation is still going. F.I.R. is still going on. whatever the country needs to happen we are doing. What happens when people who are in this way are in the case of ED are in the case of excise and are in the case of excise 45 crore in Shish Mahal and are in the case of excise when these people reach such a wealth then they come to the wealth of credibility and in such a way when especially Saurabh Bharatwaj for example we are doing a meeting in the case of Dinesh Pathak I want to give you a name which people have come to you when they come to that kind of the people when they are successful then in the case of the reality the seriousness of it is diluted in this case Saurabh, Adil Khan, Durgesh Pathak, Neeraj and Sandeep these people are in Delhi में मीटिंग होता है इस मीटिंग के बाद सौ लोगों की पगड़ी के लिए पैसा खरीदा जाता है मैट्स खरीदी जाती है और वाटरप्रूफ टेंट की विवस्था का इंजाम किया जाता है तो आप ही बताईए कि जब इस तरीके की गतिविद्यों का जो राजदिती करण होता है तो वो क्रेडिबिलिटी जो है जो खोदी डिस्क्रेडिटेड है वो लोग जाके बैठेंगे तो वो थोड़ा असर करता है तो देखे मैं तो वही बात है सोमनात भारती अपनी बीवी के डिमेस्टिक वाइलेंस के केस में इंवाल्व यक्ती है और और तरीके के चीजों में भी उनके नाम है तो ऐसे लोग जब ब्रश्टाचार का जवाब देनी की बजाए वहां पहुशते है जब कारवाई हो रही है मामला कोट में पड़ा हुआ है तो जो खुद ही डिस्क्रेडिटेट है मैं इसमें और क्या कह सकते हूँ की पर देखिया जिक्षा हो ने का आ Rashmi को बात करने के साथ वह करता हूँ देखे जिनका खुद मकान धाने का वकत आ गया है तो जो मकान धाने का काम जिनका चुरू हो रहा है वो इस तरीके की बात करेंगे तो क्या है मतलब हां वो करेंगे ही ऐसी बात थोथा चना बाजे घना भाई ब्रश्टाचार की बात हो रही है आप तो ब्रश्टाचार पे जवाब दीजे आप तो बताईए कि 45 करोड का शीश महल कोरोना के दौरान नियम की ताक पे लगा कर आपने बताया तो आप बताईए कि आपको डहाने का आपका मकान डहाने का टाइम आया या नहीं मतला बुल्डोजर आपके मकान पे चलना चाहिए या नहीं एकसाइस पॉलिसी के अंदर आपने गपले बाजी की या नहीं स्कामस्टर्स आप स्काम देखिए 45 करोड के ओर को पांच में ब्रेक करो 10 की परमिशन ना लेनी पड़े तो आप 9, 6, 5, 2 ऐसे करके परमिशन लो तो भाई यही स्काम है ने आप कानून का उलंगन तो आप कर रहे है आपने शीशमेल बनाया है तो आपका मकान डहाने का टाइम आगया कर दो दो आपका if your opposition comes on a back foot, it's a victory for you. And you must remember that yesterday I quoted two lines from Hanuman Chalisa, which says, So those who lack the intelligence, may God bless them, Hanuman Ji bless them with intelligence. Those who lack the strength, God, please give them strength. And I would say for myself and on behalf of my party, please give us the strength, intelligence and vidya, the knowledge to deal with all such things. The press is on Arvind Kejriwal, Shishmael. Thank you. Thank you. You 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 You